पैरे वद्यार्थियों सब तो पहला मेरे चैनल ते तो हड़्ञ बहुत-बहुत स्वागत है जी वद्यार्थियों जी में के तहा नोल पता ही है के तो हड़े फाइनल पेपर फरवी तो शुरू हों जा रहे हैं जी ते मेरे वलो आप सब जीनों बहुत बहुत शुब काम नमा तांके तुसी सारे ही सब्जेक्ट विच्चों सारे ही विश्यां विच्चों वधिया नंबर लाएके पास हो वो देया थिवो आई दी वीडियो विच आपना विपाग वलों पे जे मैध विश्य दे सैंपल प लाना तां जो पेपर नेडे तुसी उसकापी तों दोराई कार सको अब पहले लां कोश्चन पेपर देख लेने हां जी ते कोश्चन पेपर विच आपने को देखो कुल जो आंखान हो असी नंबर दा पेपर आएगा अपने को ते समातेन कैंटे दा होएगा पूरे प्रशन हान ओर बहुत कलपी प्रशन होंगे जिस वीचों अपने को धेती हो ऊप्ष्ण देती हां उनुह वैंप्षो करना कारा अगले जो आठ प्रशन हान वो सही गल्द वाले होंगे ते फिर अगले जो 8 प्रशन हान वो खाली स्थान परन वाले होंगे इस तरह टोटल अपने को जो पाग उड़ा है वो बती नमबर दाएगा जी पाग एड़े वेच 4 तो लेके 11 तक टोटल अपने को 8 प्रशन होंगे इस तरह पाग उड़े वेच बारा तो लेके 16 तक इस तरह पाग जो ससा है इस दे वीच दो प्रशन होंगे स्तार्मा ते ठार्मा ते दोनों ही प्रेशन होंगे छेशे आंका वाले इतमीन दो प्रेशन अपने को होंगे जी छेशे आंका वाले ते ए जो पाग ससा है ए अपने को हो जागा जी बारा नमबर दा इतमीन टोटल अपने को जो मिला के पेपर है बक्ती नमबर दा पाग उड सोरा नंबर दा पाग AIDA, V नंबर दा पाग ED, ते 12 नंबर दा पाग SASA, ते कुल मला गए अपने को 80 नंबर दा पेपर आएगा जी, ते आओ पहला इस कोशन पेपर नूँ देखलो जी, अपना एक के करके इस कोशन पेपर दे, सारे हिस्वाला नूँ उन सॉल्व करना है ज टोटल अपने को चार पाग गंदे विच कोश्चन नो बंड़ आ गया है जी पूले पेपर नूँ पाग उड़ा एड़ा एड़ी यते ससा ते स्टोन आओ पहला हुन देख लेने हैं जी केड़े चेप्टर दे विच्चों किने नंबर दा पेपर आ रहा है मार्क्स डिस्टि पेपर लाग के हैं नंबर जी इस दे विच जो असी नंबर हाँ उगती पेपर दे हुन दे हाँ दास नंबर ताड़े प्रयोगी प्रिख्या दे हुन दे हां जिसमनों आपा प्रैक्टिकल कहद़ाने हाँ ते दास नंबर दा तादा इंटरनल असेस्मेंट जो है सी सी इस टोटल ताड़ा 100 नंबर दे विचों, फाइनल पेपर जो है, उस दे नंबर लाक्याओं देहां जी, ते आउन देद्यां कि केड़े चैप्टर दे विचों किने नंबर दा पेपर आ रहे हैं जी, यह तुसी इसनों नोट कर सकते हो, जिस तरहां जो पहला चैप्टर है, प्रमे संख्यामा इस दे विचों टोट रहा पानू, चार नंबर दा पेपर आएगा, एक दो प्रशन होनगे अपने को एक एक नंबरा बाले, एक प्रशन होएगा अपने को दो नंबरा बाला, ते चार आते छे वाला कोई भी क्वेशन जो है, इस दे विचों नहीं आएगा, चार नंबरा आते छे नंबर बाला, इस तरहां देखो, जो चैप्टर है, एक चाल बाले रेखी समी कर, इस दे विचों कोल तानू, पांज नंबर दा पेपर आएगा, एक प्रशन आएगा, एक आंक वाला, ते इस दे विचों दो आंका वाला कोई प्रशन नहीं है, एक प्रेशन अपने को आएगा चार अंकावला जी ते शी अंकावला प्रेशन इस देविचों कोई नहीं आएगा एस तरह सुन तुसी जो बाकी चैप्टर्स हान उन्हानू भी तुसी नोट कर सकते हो देखो किस चैप्टर देविचों किन्ने नमबर दा पेपर आ रहा है ज अपने कापी दे ऊपर जी ते आँ हून आपां जो question paper देवेचे जो विपाग बलो सेम्मेल पेपर पेच जा गया है उस दें तर जिन्ने भी questions आए हन वो सारे ही questions आपां एक एक करके हल कर दें हैं जी question start कर दें हैं जी पहला question अपने को इस तरह हैं जी ए छहान लिखें विच्चों केड़ी प्रमेश संख्या 0 अते 1 दे विच्कार है एसमों देख़़ए अपने को प्रमेश संख्या लिखी है बटेया विच जी अपने को लिखे हो है नमबर बटा 5 जो इस दो उखल्टा पर बने यह जहूद है कि's time अज़ गोंगर सब्सक्राइब अपने कुस्तन है जी कटाओ गुणात मक फाण अपांज पता करना है देखे लिखक स कटा ओदा साइन है उसे तरह रहेगा देखो कटा ओदा जो साइन है उसे तरह रहेगा पर जो नंबर हन ये नंबर अपने को पल्टा देने हैं दो बटा पांज है पल्टा के की बन जाएगा है पांज बटा दो जो अंच है हर बन जाएगा हर जो है वो अंच आ जाएगा तो देखो केड़ी option अपने को आ रही है जी, यार यह second option कटाओ दा पांज बटा दो, सुना अपने को इस्तर है जी, संख्या 9 नू, M दे विच्चों कटाउन ते की प्रापत होएगा, चार option देती हैं यहां जी, देखो संख्या 9 नू, M दे विच्चों कटाउना है, यह आ जाए जानता है, जेही स्थिती वेच, चित, जाँ उसनों, English विच्चों कहा जानता है, हैड, प्रापत होएगा की संभावना है, ते एस नू तानों, एक सिक्के दे, दोनों पासे नजर आ रहे हैं, एस नू आपना कहा जानता है, जी, टेल, पाट, ते आपना पता करनी है, हैड प्रापत हों दी संभावना, ते देखो, अपने को कटना दे, जो अनकूल परणाम हान, ओ किने हान, ते कटना दे, कुल परणाम आपा देखने किने हान, जी, अपना संभावना दा फाब्रा लिख लह है, कटना दे, अनकूल परणाम, बटा कटना दे, कुल परणाम, कुल दो हान जी देखो दो के स्तरा एक head तेक tail जितों सिक्के नूशाल दे हैं जहाँ head आ सकता है जहाँ tail आ सकता है एक कटना दे अनकूल परणाम हो गए हान अनकूल परणाम की होंदे हान जिस दी आपां संभावना पता करनी है आपां संभावना किस दी पता करनी है head परापत करन है कि यह चार ब मुल की होगा दे चार अपनों ऑप्शेन वा जाएगा एक बटा दो इट में देखो कि टी रई ऑप्शन है जी जो फॉस्ट वाली उप्शण है अ syrup ते नदी गाज zero दा मूल की होवेगा ते चारा पानों आप्षन देती है है हान सुन किसे भी नंबर दी अगर गाज zero है तो ओ हमेशा एक दे बराबर होंदा है एट मीन एथे ते दी काज zero है ते दी काज zero भी किस देखकर धोएगा एक दे इकल होएगा एट मेंड केड़ी option राइट है जी third option is the right option अला question इस तरह है जी x दा की मुल होवेगा जिस लई व्यन जक ते next कटा हो 4 अते 2x जमा एक ब्राबर हो जानते हान ते एस तो देखो जिते अते लिख्या होया है अते दी जगा अपने थे ब्राबर पादना है जी ब्राबर पाके इस नों अपने हाल कर लेना है ते हाल करके देखना है कि ए चार option दी विच्छों आपने को x दा केड़ा मुल लाओं दा है जी देखो अपने दोनों ही व्यन जक्स नों आपने पहलना इकल कर देना है ते next कटा हो 4 दूसरा व्यन जक्स अपने को है जी 2x जमा एक दुआनों आपने की कर देता है जी ब्राबर कर देता है उन ब्राबर कर के थो आपने x के दा पता करना है जी देखो जो x वाले नंबर जान x वाले जो रखमाहन उनानों आपना कर देना है जिए जो बिना एक्स बड़ी नमबर्ज आखन उना नों अपने को सज्जे पासे हुटा कर दो जएगा तो देखो फिसे पासे तो जो गटा हो दा चार है उसके अपने को एक्स इस तरफ आएगा झार है। यह खबे पससे तो सज्य पसे बन जाएगा तो यह जमा दा 4 बन जाएगा। अपने को आजाएगा। आप देखो ten ax दे विच्छूों आपाँद दोBon x कटा दिये ते आपने को आ जाएगा एक एक्स बराबर एक जमा चार एक दे विचे चार नो जोड़ांगे तो पांच आजाएगा एक एक्स दा मतलु एक्स ही होंदा है जी एक्स न गुना करांगे एक्स आजाएगा बराबर पांच अपने को पांज तो देखो के डिए option राइट है जी थर्ड option दिए राइट option अपने को इस तरह है जी संख्या दो सो पच्ची दा वर्ग मूल की होवेगा चार आप्च्चन देते होई यहां तो न ते वर्ग मूल आपा वर्ग मूल किस तरह पता करना होंदा है नीचे जो नंबर दिते होए हान इस नंबर नो आपा उसे नंबर ना मल्टिप्लाई करना होंदा है तो देखना है किते मल्टिप्लाई करके अपने को दो सो पच्ची होंदा है जिस तरह पहली आप्शन अपने को है पंदरा नू पंदरा ना गुना करांगे इस पून अपने को दो सो पच्ची आजाएगा बाई नू बाई ना गुना करांगे ए अपने को चार सो चरा सी आजाएगा पच्ची नू पच्ची देना गुना करांगे ए अपने को आजाएगा जी छे सो पच्ची ते 222 बाराणों बाराणां करांगे अपने को एक सो चताड़ी ते देखो कि थे अपने को चाहिदा सी 200 पच्ची 200 पच्ची कि थे आ रहा है 15 नू पंद्राणां करने ते इट मीन 200 पच्ची था जो वर्ग मूल है किस देख कल्ट हुआ जाएगा 15 देख को लाजाएगा इट मीन फर्स्ट ऑप्शन इस दा राइट ऑप्शन अला कोशन भी काफी इजी है ते कई बार मैं ए पिछली वीडियो विच भी तानू करवा चुक कहां जी के कोशन है ये ठी लिख्यां विच्चों किस स्तिती दे वि विच्चों अपने को वेच्च मुल वद है उसनों ख्रीद मुल कट है तो उसनों विच्चों कटा के जो भी अपने को बचेगा उसनों अपना की कहा देने हान लाब कहा देने हान इट मीन जो तीसरी ऑप्शन है कि जो वेच्च मुल है वो ख्रीद मुल तो की होना चाहिए चाहिदा है जी वद होना चाहिदा है ताहिं आपनों लाव होएगा जी इस तरह है जी संख्या दोसो तरतारी दे कान दी अकाई आंक की होवेगा ये देखो जी दोसो तरतारी दे कान दा अकाई आंक लेना है उन देखो दोसो तरतारी दा अकाई आंक केड़ा है अपने को ते गुना आगया है, हुना पांगी करना है, तेन दा कान करना है, तेन दा कान किनना आएगा जी, तेन दा कान मत्तोब तेन दी का तेन, तेन गुना, तेन गुना, तेन, तेन तेन ना देखो, पहला गुना करांगे, नौ आजाएगा, नौ नौ फिर तेन ना गुना करांगे, ते तोन्ड अपने को किन आजाएगा टोटल. स्ताई आजाएगा यह देखो multiply करके 3-3 बर גुणा करंगे की किका हैगा multiply करके स्ताई आजाएगा तो स्ताई देखो अपने को जो अकाई वाओ अंकái केड़ा है वो है जी इतमीन 3rd option is the right option अपनेगी कैड़ा जी कटाओ, B पाद दो, तरस्टोन ए दी काद कटाओ, A पाद कटाओ, D d पाद दो, कटाओ, D d बसक्ताओ, D जो फाम्मला होनदा है, ओ होनदा है, जी आजाएगा, A कटाओ, B, ते दूजी ब्लेकर दे विचा आजान दोंदा है, A जमा, B, ते देखो, A आएगा, A कटाओ, B पहली bracket चे दूसरी bracket बड़ेज ए जमा भी आजाएगा एट मीन एस bracket दे विच की आजाएगा ए जमा भी ते केड़ी option राइट है जी सेकंड option इस दा राइट option अपने को इस तरह है जी एक कना आप दे किन्ने किनारे हुन दे हां पहला आपने को इस तरह बन गई है एक आपने को इस तरह बन गई है किनारे की हुन दे हां इस दियां जो साइडा हां उसनों आपना इस दे किनारे कहा दे हां जी ए जो लाइना ताम नजर आ रही है हां ए टोटल आपना काउंट कर लणे हां ए इस दे किनारे हुन गे जी ए देखो जी कित तरह एक दो तिन चार पांज छे साथ आठ नो दास ग्यारा ते बारा एट में जो कनाव है उस दे टोटल बारा किनारे हुन दे हां एट में अपने को जो चौथी आप्शन है वो सही आप्शन है जी अपने को इस तरह है जी हे ठा लिख्यां विच्चों केड़ा तेन एक्स वाई दा समान पाद है देखो जी अपने को एक्स वाई दा समान पाद हो जाएगा जिसना इस दे लास विच एक्स वाई दी का दो है एक गलत है एथे कला एक्स है गलत है एथे एक्स वाई जैड आ गया ये भी गलत है जी ते एथे देखो चार सो दे पिछे कला अपने को एक्स वाई है एथे भी देखो अपने को xy है एथे भी xy है एट मीन ए दोनों की हो जानगे समान पाद आ जानगे एट मीन अपने को right option के लिए है जी fourth option is the right option सुमला कुछ निशना है जी 2y अथे by xy दा सांजा गुनन खंड पता करना है चार option देतिया हुई यहां उन देखो अपने को सांजा गुनन खंड किस्तना पता करना है जी देखो पहला है 2y 2y नों आपने को लिख सकते हैं 2 गुना y इसे तरह दूसरा अपने को है जी by xy ते by नों देखो किस्तना लिखा जा सकता है by नों आपने को लिख सकते हैं 2 गुना 11 ते पिछे अपने को ना जा रहा है इंट मिद्वन विच्छ सांजा की आ गाए एक दो आ गया थे एकवाई आ गया थे देखो के लिए Also Right है जी शेकंडье प्रफिन इसथा है जी वेलन अगला सुटर की होएगा नीचे चार आप्षिन देती है हुई यहां हो न सुन सब्सक्राइब आपको पता होने दा वेलन की हुँदा है जी वेलन अपने को जिस तरह गलास दी शेप दा कोई भी कोंटेनर है ते कोई भी शेप अगर इस तरह दी है जिस तरह कोई अपने को पाइप है गलास है इस तरह दी शेप दा कोई भी अगर ची जहाँ ग्लास दे अंदर किना दुद्ध पाया जा सकदा है उस दा की हो जाएगा आइतन हो जाएगा इस दा फॉर्मला हो दा है तो अपने को पाई आर्दी का दो एच ते देखो के डियो option है जी second option थर्ड option इते थर्ड लिख्या जाएगे second लिख्या होया इससे थर्ड आएगा जी तो यहोने थे ता नुपता होना चाहिएदा है कि actual चापने को πाई की है आर की है ते एच की है पाई दा जो मुल है ओ फिक्स होंदा है उसनों आपा बाई बटा साथ लिख दे हाँ ते जो आर है आर इसनों किया जाएगा अर्द व्यास ओ की होना है जी एथों लेके एथे तक दी जो दूरी है उस दूरी नुप आपा आर कहे देने हन अर्द व्यास ते एच की होनदा है इस वेलन दी जो उचाई है हाई टी जिसनों अपने को है जी ते इस दे अंदर किनी चीज पर ही जा सकती है ओ इस दा आइतन होंदा है जी ते आइतन दा अपने को फॉर्मुला की है जी पाई आर्दी का दो है जी अलग कुछन अपने को इस तरह है जी जे A, B, C पूरन संख्यामा हान पूरन संख्यामा एडिया हों दिया है जनी 0 तो शुरू हों दिया है 0, 1, 2, 3 कोई भी संख्यामा ही हो सकती है हन ता 111 A, B, C नो हमेशा किड़ी संख्या बंड सकती है नीचे 4 ओप्षिन देती है है हन तो शुरू देखो आपने को नंबर लिख्या होया है 111 तो ब्रैकेट दे अंदर है A, B, C हों जो शुरून A, B, C हन वो कोई भी पूरन संख्यामा हो सकती है हन तो इट में A नंबर जों आपने ही चेक करना आपने चेक करना है जी जो बारवरा नंबर है 111 आपना दिखना है कि 111 ये जो तेन अपने को नंबर हान वो केड़े पाड़े वेच ओंदे हैं 111 दिखो 5 दे पाड़े वेच नहीं आसा था क्योंकि लास्ट वेच एक है ते 4, लास्ट वड़े दो अखर जी कर 4 दे पाड़े वेच ओंदे हान ये जो पूरा नंबर है वो पूरा पूरा बंड़े आ जाएगा ये जो फर्स्ट वारी आप्शन अपने को राइट है जी किसे भी पांज पूज दे अंदरूनी कोना दा जोड़ फल किनना होंदा है चार आप्शन देतियां हुई यहान देखो एक पूजा दूजरी पूजा दीसरी पूजा चौत्थी पूजा अथे पढ़ मी पूजढ ऑट जी सब्सक्रक्री आपने को पमज पूजी इह जी को 10 पूजढ को 10 केड़े हान देखो ए हान इस दे अंदरूनी कोन कोन एक कोन दो कोन तिन कोन चार ते कोन पांच पांच जी कोन हान ए पंजा कोना दा पांच जोड फल पता करना है ते अपने को फॉर्मला की होंदा है जी बहु पुझ दे अंदरूनी कोना दा जोड होंदा है एन कटाओ दो ग चार ते 5 इट मीन N दी जगा अपां 5 पार देना है जी देखो 5 कटाओ 2 गुणा 180 5 विचों 2 कटाओ 3 आ गया 3 गुणा 180 ते ए आ जाएगा जी 3 गुणा 180 540 डिगरी इट मीन केडी ऑप्षन राइट है जी 2nd option is the right option ते इस दे जो विकरन होंदे हैं, ओकी होंदे हैं जी जो टेडियाल लाइना में बना रहे है जो आमने सामने जो सिखर होंदे हैं सानमुक सिखर उनानू जोड के जो बन दे हां लाइना इनानू अपने को हो जाएगा जी ते ए अपने को हो जाएगा जी इसदा दूसरा विकरन आयत दे विच दोनों ही जो विकरन हां उना दी जो लंबाई है उकी होंदी है बराबर है ते बिल्कुल सही कथन है जी एक बिंदू दिता हुए आपा नू एल बिंदू दे नर्देश अंक हान आपने को कटाओ 9,0 य तुरे दो पर स्थित है दसना है कि सही है जा गलत है ते ए स्टोन पहले आपने जान दे हां कि कोई भी जो बिंदू हुंदा है वो किस तरह हुं दो पर भी दो तरह हुंदा है कि ओ एक्स अख़ान रहत दे नर्देश अंक हुंदा है तो में 0,y तो पहले नंबर दे जीस तरह हो जेकर पहले नमबर ते 0 है ता ओ अपने को y तू रेते, जेकर दूसे नमबर ते 0 है ता ओ अपने को x तू रेते स्थे थुनता है, जी, इस जगा ते देखोंगे अपने को नमबर है l कटाओ 90, ते 0 अपने को किते आ रहा है, जी, दूसे नमबर ते आ रहा है, जेकर दूसे न तिन चार पांच एक संख्या है ति दस्या गया है कि ए जो संख्या है ये नौधा गुनज है नौधा गुनज है मतलब ए नौधे पाड़े विच आउधी है दसना है कि सही है जा गलत है यह 9 दे पड़े वेच आउंदी है जा नहीं आउंदी है ते सुन एत्य आपा लगातना है जी 9 दी 5 जोगता दा नियम पा योगता दा नियम की है इस दे जो अंकान 1,2,3,4,5,6 इना अंकानों जोड़ के देखो अपने को केड़ा नंबर आ रहा है 1,2,3,4,5,6 इना नों सुन आपने जोड़ांगे ते इना सारे नंबरा नों जोड़ के अपने को आ रहा है जी 1 ते आपनों पता है कि जो 1 है वो 9 दे पाड़े वेच नहीं आएगा जेकर 1 दे पाड़े वेच नहीं आएगा तो ए जो पूरी संख्या है अपने को 1,2,3,4,5,6 ए भी 9 दे पाड़े वेच नहीं आएगी एथे लिखा है 9 दे पाड़े वेच आएगी एट मीन ए बड़ा जो कथन है वो गलत है किसे गोल नक्षे जहां पाई चार्ट दे वेच कुल केंदरी कौन 360 दिग्री दा हुंदा है तो एस बिलकुल अपने को सही स्टेटमेंट है तो नीचे था आनो देखो एक गोल नक्षा जो पाई चार्ट है नजर आ रहा है एस दा केंदर है उन केड़े केड़े कौन थे न दिग्री दा ते अगला कौन अपने को है जी 108 दिग्री ते ये सारे कौन आनो जेकर अपन जोड़ दे हां ते जोड़ के देखो अपने को 360 दिग्री ही आएगा इट मीन के जो गोल नक्षा है जा पाई चार्ट है उस दा कुल जो केंदरी कौन है ओ 360 दिग्री दा हुंदा ह जी टोटल अपने कुछ तरह है जी दोडी कात कटाओ तेन दा मुल जो है ओ कटाओ छी है ते देखो इसनों सॉल्ट का क्या अपने को की अंसर आएगा दोडी कात कटाओ तेन है इसनों पहला अपना जो कात है कटाओ देवे चोवे ता उसनों अपना जमा देवे चेंज करन इखा टेना हुंद़ा है, ताँ इसमों अपना सॉल्व कर सकदे हैं, इसमों लिखांगे एक बटा, दो दी काτα, तेन, उनका जमा विचागी है, उपर अपने को एक है, नीचे दो दी कात, तेनदा मतलब हुंदा है कि दो नू अपना तेन बार गुणा करना है, दो गुणा, दो गुणा, दो ते उपर अपने को एक दो नू दो ना गुणा करांगे, चार, चार नू फिर दो ना गुणा करांगे, आठ, एस नू आपने को अंसरा आगा है, एक बटा आठ बट एत्या अनसर देता होया है कटाओ छे जो के गलत स्टेटमेंट है अपने को एक वेलन जिस दी उचाई अते अर्ध व्यास हरेक एक सेंटीमीटर है दी कुल सता दा खेतरफल चार पाईस सेंटीमीटर दी स्केर है गलत है जैसा ही आपा दसना है जी देखो जी अपने को पहला वेलन दी अपना डियागरम बना रहने है पहला भी एक कोशन विच अपना वेलन बना चुके है जी जिस तरह अपने को गलास हुंदा है गलास दी शेप वेलन दी शेप हुंदी है कोई भी इस तरह दी चीज है जिसदी शेप इसतरा दी है जिसतरा ताम स्क्रीन देपर नजरा आ रहे है तो उसनों पाम बेलन कहा देने हैं जी ते ए देखो इसदा ए आ जायेगा इसदा अर्ध व्यास आर ते ए उसदी है जी उचाई ह एच ते ए देखो आपानू question दे which की क्या गया है उस दी उचाई अर्ध वियास दोनों एक centimeter है इट मेन जो उचाई है वो भी एक centimeter है ते उस दा जो अर्ध वियास है वो भी एक centimeter देता हो आपानू अपा इस दी पता करनी है, कुल सतिधे दा खेतर फल्दा की फारमला हुनदा है, दो पाई र ब्रैकेट दे अंदर, एच जमा आर, अपा एक एक फिल कर देता है, बार देखो दो पाई आज आजाएगा, एक दिना घुना होएगा, दो पाई रै एक 2 आ जाएगा, तो अपने को सेंटीमीटर दी काद दो, अपने को सही statement है, तो यह इस पुण अपने को इस दी कुल सत्ता के तरफल के ना जाएगा, चार पाई सेंटीमीटर दिकाद दुआ जाएगा जी किसे सॉफ्ट ड्रिंक फैक्टरी दे वेच एक मशीन आट सो चाली बोतला छे केंटे दे वेच पार दी है वो मशीन पांज केंटे वेच किनिया बोतला परेगी एक प्रशन एक सिद्ध अनुपाद दी उदारन है एक दसना है सही है जान गलत है होन सुनते हैं न देखो अपने को पहला छे केंटे यां दे वेच आट सो चाली बोतला पर दी है जी देखो छे केंटे दे वेच किनिया बोतला पर यहां जा रही है एक चीज नो अपना कटा आ रहे हैं दूसरी चीज भी काट जावे ता O की हुंदा है सिद्धा अनुपाद हुंदा है इट मीन ये बिलकुल सही स्टेटमेंट है जी ये अपने को सही ते तुसी टिक कर देना है जी कोशन अपने को इस तरह है जी जे कर किसे वर्ग दी एक पूजा पता है ता इस वर्ग दी रचना कीती जा सकती है सही जांगर ते एस तुन अपने को बिलकुल सही है जी किसे भी तुन चतर पूज दी तुसी याद रख लो किसे भी चतर पूज दीजे रचना करनी है ता सानू पांज जो चीज जांगर चाही दीजे हैं किसे भी चतर पूज दी रचना करनी है ते वर्ग दे वेच एक पूजा पता है इट में उदीजे चार पूज आमा पता लग गई है चार चीजजां पान पता लग गई है क्योंकि आपान कोटर 5 चीजजचना चाही दीजे है ते एक आपानो पता है वर्ग सारे कोण भी गई हुन दे है 90 डिगरी दे ते ए देख़वआ आपानो एभी पता लग गए कि कोण 90 डिगरी है ते देखवा आपानू इस दियां पान चीज़ां पता लग चुकी है हान चार पुज आमा ते एक का आपानू इस दा पता है वर्ग दा कौन भी 90 डिग्री होंदा है ते जेकर आपानू किसे भी चत्रपूज देवेच ये अपने को होने एस विले वर्ग है ते जेकर चत्रपूज देवेच पान चीज़ां पता हान ता आप आप आपसदी रचना कार सकते हान एट में ए बिल्कुल अपने को सही स्टेटमेंट है जी सो अगला कुशन अपने को है जी तीसरा खाली स्थान पर हो इस देवेच अपने को एक एक अंक दे然后 होनnova 8 प्रशन पहला है जी दिताग्राफ समे यह ते ताप मान देवेच तसना है कि ए संबभ यह असंबभ है जी यह देखो एधर अपने को X तो रेवाल एधर अपने को की है दिता होया है जी समा देता होया है ते उपर जो हुंदा है वाई तुरा वाई तुरे वाल उपर वाल देता होया है ताप माल ते आपनों जो ग्राफ की शो कर रहा है ग्राफ देखवा अपनों की शो कर रहा है ये अपने को ग्राफ शो है एक ग्राफ है जी ग्राफ आपनों शो कर रहा है क यह वाड़ा जो ग्राफ है वो अपने को संभव है जी पहली option अपने को आजाएगी जी अपने को इस तरह है जी एक संख्या जिस दा अकाई वाला अंक पांज होवे हमेशा डैस दा गुने जुन दी है गुने जी मतलब उस दे पाड़े वे चाहँदी है पांज दे जाएगा जी आपां किसी संख्या ले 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 हैं जिस दा अकाई अंक पांज होवे जिस तरह मानलो अपने को है पंदरा इ देखो अपने को 5 दे पाड़े वेच चाहेगा जा 2 दे पाड़े वेच आएगा ते आपने को राइट आप्शन है खारी जगा ते गिया जाएगा जी 5 आजाएगा के एक संख्या जिस दा अकाई आँक पाण जो वे हो मेशा पाँज दे पाड़े वेच आउदा है दो दे पाड़े वेच ओ नहीं आ सकता है जी समय अपने को इस तरह है जी वरग दा हरेक कोण डैश होन्दा है ते एस दा अनसला जहेगा जी 90 डी वर्ग दा हरेक कोण जो है ते देखो वर्ग अपने को किस तरह होन्दा है जी इस तहा कोई भी चीर 4 है चारश चीज नू पुर्ण नबबे डिग्री दे होंते हैं जी सुनला कुछन अपने कुछ तरह है जी दित्ते गए पाई चार्ट दे वेच एक स्कूल दे लड़के अते लड़कियां दी गिन्ती दर्साई गई है इस वन देखो अपने को पाई चार्ट दे वेच जो रेड कलर है वो लड़कियां दर्साई रहा है तो जो ब्ल्यू कलर है वो लड़कियां दर्साई रहा है जी कर एस स्कूल दे कुल वो दियार्थियां दी गिन्ती चार सो होए ता लड़कियां दी गिन्ती अपना पता करनी के नहीं है जी दिखो आपनों पता है उने आपका पिछे कर चुके हैं कि जो केंदर ते कौन होंदा है पाई 4 वे चो टोटल अपने को मिला के 360 डिगरी होंदा है इता अपने लड़किया दी गेंटी पता करनी है जी लड़किया दा कौन देखो किन्ना बन रहा है 90 डिगरी उपर आपने ल ते अपने को लड़किया हो जनगी है जी ते इट मीन अपने को केड़ी राइट आप्शन है जी फर्स वर्य ऑप्शन अपने को सही है जी सोला कुशन इस तरह है जी एक आइता कार बकसे दी लंबाई अते चुड़ाई करमवार पांज ए अते छे ए काईया है ता इस बकसे दा खेतरफल इन ने वर्ग काईया हन अपने पता करना है के लिए राइट ऑप्शन है जी उन बकसे दी लंबाई होएगी जी लंबाई अपने को किन्य आ गई है जी पांज ए ते ए अपने को बकसे दी होईगी जी चुड़ाई चुड़ाई आपनों किन्य देती होई है जी चुड़ाई देती होई है छे ए ते आपना पता करना है इस दा खेतरफल खेतरफल किया ए ज बड़ी जगाः टिक बड़ी जगह है रेड को सारी जो मैं खूला खूला आपक से दाइनगी आकर देनां करोंगो अगर पंजक्शरें tightened thinner गुना करने तो 50 श्राइब ए नू ए दिन अर्गुना करांगे ए दी का दो आ जाएगा ए बन गया जी ती ए दी को अदो ते टमीन देखो के डी ओप्षन है जी फरस्ट ओप्षन इस दा राइट ओप्षन अपने क्विश्टन है जी चार मिजदूर एक दिवार नू दस दिना विच पूरा करते हैं इस पांच दिना विच पूरा करना लई किन्ने होर मिजदूर आदी लोड पवेगी ते इस नू सुन करना लई देखो आपां इथे बॉक्स में लणा इस तरह जी ए बॉक्स दे विच अपां लिख देना है उपर मिजदूर आदी संख्या इथे मिजदूर आ जाएगा इथे देना जानेगे जी उपर मिजदूर नीचे देन ते मिजदूर चार हान देन दास लाग रहे हान ते जे कर आपां इस दिवार नू पांच दिना विच पूरा करना है देन पांच लिख लेने हान मिजदूर आदी जगा ते आपां एकस लिख लेने हान इस पूर आपने को ए पांज गुना एकस उसनु ब्राबर लिखांगे चार गुना 10 दे ब्राबर लिखांगे जी तो एथों एकस करदांगे, एकस केना है गा चार गुना 10 बटा 5, 5 ना 10 करिए जानगे 2 ते, 4 नू दो ना कुना करांगे 8, 8 मज़ूर चाहिदे हां जी, अपने को काम पूरा करण ल मीजदूर तो पहला है और पहले वारी ऑप्शन अपने को आ जाएगी जी अगला आपने को इस तरह है जिस तरह पिछे आपां कोशन किता है कि के एक ट्रक पच्ची मेंट वीच 14 किलो मेट्र दी दूरी तया कर द रहता है ये कर गति 21 रेंदी है तरह वह 5.오ंट वीच किन्नी दूरी तया करेगा तो वैसे इसनले इसरोथाई भी देखे जाँ सकता थैप 250 मेंट वह 24 किलो कि तो इस तरण सोल भी कर सकते हो जी एक जगा तुसी लिखिख良ओ उपर समोव इस जगा समा लिख लो तहें नीची आप Wi- Relay sama माही हो इस समा इस दगा तुसी लिख लो दूरि में जेकर समा अपने को पच्ची मेंट है तो दूरी किनी कवर किती है 14 किलो मीटर दूरी नो इते ब्यकरच लिखलो किलो मीटर समय इनो इते दुसी लिखलो मेंट बेच इते मेंट लिखलाने हैं जी इते किलो मीटर लिखलाने हैं जी ते हून देखो अपने को समा देता है पजा मेंट ते दूरी अपना पता करनी है ते होने दिखो अपने को एक एड़ा नुपात है एक सिद्धा नुपात है अपने को जिकर दूरी ज्यादा है ते समावी की लगेगा ज्यादा लगेगा ते सिद्धे नुपात विच की करना होंदा है इस तरह तिर्शी गुणा करनी हों पचीज दे नीचे चला जाएगा पचीज ना पजा कैंसर हो जाएगा दो ते 14 नू दो देना गुणा करांगे 14 गुणा 2 अठाई ते आंसर आपने को किन आ जाएगा जिये थे अठाई किलो मिट्रा जाएगा जी सुना लगा कुष्ण अपने कुष्ण नहीं है जी आठ रुपए अते पजा पैसे दा अनुपात रूप की है यह ऑप्शन देती हूं यह दो अपना देखना है कि एक अनुपात सोडा जां सोडा अनुपात देक एना चुके डा अनसर आए जी उपर लिखे है जी देखो आठ रुपईये ते उनुपात पता करना है आठ रुपईये दा तो जा पैसे देनार ते ए उनुपात पता करना लेशन दोनों ही अपने को सेम होने चाहिए दे हान जेकर उपर रुपईये हान तो नीचे भी रुपईये लेख लो जां जेकर नीचे पैसे यान तो उपर भी पैसे लेख लो ते आपना की करना है आठ रपईयान आपना पैसे अभी चेंज कर लेना है जी आठ रपईये एक रपईये विच्छे 100 पैसे हुन देहान ते आठ रपईये विच्छ हो जानगे यह याद रखना जी एक रपईया मतलब सौ पैसे आठ रपईया मतलब आट सो पैसे ए देखो आट सो बटा पर जाएगा होने इस दी कटिंग का दिन है देखो पैसे नल पैसे कटे जानेगे एक जिरू ना जिरू कटी गई जी उपर अपने को आ गया असी ते नीचे पांच ते होन पैसे पाड़े विच देखो असी अपने को कटे जाएगा पांज एक फांज gratis उपर सोड़ा आ गया नीचे एक आ गया यह बण गया सोड़ा अनुपात एक ते देखो केड़ी option सैकिन्ड option अपने को आ जाएगी जी पाग एडा स्टार्ट करां जा रहे हां जी हर एक क्वेशन नगत्य होएगा Numbers लेगा अपने को दो संख्यामा लिखने हान हून ते आना दिखो कि आपने को इना दे जो हार हान वो ब्राबर हान तेन बटा दास नीचे दास है इस दे बटा भी आपने को नौ बटा दास दास है जे कर हार पैदा ही ब्राबर हान ते आपने कुछ नहीं करना बस अगले दो नमबर लिख देने हुंदे हान तेन तो अगरा नमबर किया जाएगा जी चार बटा दास तो उस तो अगरा नमबर पांच बटा दास यह अपने कुछ दांसर आगा है जी दो संख्याम आपा लिखती है हान जी चार बटा दास अते पांच बटा दास सुमारला कुशन भी काफी एजी है जी दिते समांतर चतर पूझ विच वाई दा मूल पता करो ते वाई देखो केड़ा है कौन है जी इस जगा जो कौन है वाई है वाई अपना पता करना है जी यह है कि समांतर चतर पूझ ते समांतर चतर पूझ दे विच जो सनमुख कौन हुन दे हान आमने सामने वाले कौन हुन दे हान ओस्टोन हुन दे हान जी बराबर इट मीन एथे कौन कड़ा है असी ते असी दे सनमुख कौन कड़ा है जी वाई तो इट मीन जो वाई होएगा वो असीदे बराबर हो जाएगा एक ते रीजन आपां की लिखना है जी समांतर चतर पुझ देशान मों कौन बराबर हों दे हां जी इस तरह है जी संख्या देती हुई है जी 4096 में आपां पता करना इस दा वर्ग मूर तेसरी आपां आज गुननखंड विजी लगानी है जी देखो 4096 में इस दे अपां आज गुननखंड बनाए हैं जी आपां पहला दो ते करांगे जी अपने को दो हजार अर्टारी इसनों पार करके भी दूसी देख सकते हो फिर दो दे पाड़े विच यह जाएगा एक हजार चौवी फिर दो दे पाड़े विच जाएगा जी पानसो बारा फिर दो दे पाड़े विच जाएगा जी दो सो शिपिंजा फिर 12 पाड़ा पढ़ांगे 108 फिर 12 पाड़े विच आजाएगा जी 4 एदे किसमों पर इखलेने हां 4 आजाएगा 4 तो फिर 12 पाड़े दो पढ़ांगे यह आजाएगा जी 22 फिर 12 पाड़े विच 16 दो दे पाड़े विच आठ दो दे पाड़े विच चार दो दे पाड़े विच दो फिर दो दे पाड़े विच एक ते हून आपना पता करना है जी इस दा वर्ग मूल वर्ग मूल देखो चार हजार च्यान में दा वर्ग मूल किस देख़ट होएगा अपना देखना है थे जोटे दो दे किन्ने जोटे अपने को बने हाँ जी देखो एक जोटा दो तेन चार पांच ये छे जोटे बन गे हाँ ते अपना दो नूँ छे वर गुना करदना है जी दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो ते छे वर गुना करके देखो किना आजाएगा जी अपने को एक वर होड़ा जाएगा दो दो दुनी चार चार दुनी आठ अठ़ दुनी सोड़ा शोड़ा बत्ती बत्ती दुना चौंट ए आजाएगा जी अपने को चौंट आजाएगा इटमीन 4,96 जो वर्ग मूल है वो किस देखकर तो आजाएगा चौंट देखकोल आजाएगा जी संख्या देती हुई है 15,625 इस दा पता करना है कान मूल यह भी देखो आपा किस दा करना है इस दे भी आपा आज गुनार खार्मना राने हैं जी 15,625 लास्ट वेच अपने को 5 है तो एटमीन आपा इस दो 5 दे पाड़े वेच कार सकते हैं अकाई यह अंक 5 है पाइच दे पाड़े वेच इस दा इस दो दिखांगी तो एटमीन आपने को 125 फिर 5 दे पाड़े वेच आज आएगा 25 तो फिर 25 पाइच दे पाड़े वेच आज आएगा 55 पाइच जी तो एटमीन आपा इस दा पता करना है कान मूल तो एटमीन दे देखो 15,625 दा आपा कान मूल पता करना है कान मूल दा सिंबल एथे तेन बना होंदा है जी होन एथे आपां जिस तरह पिछला कोश्ण कीता सी वर्ग मूल वर्ग मूल विच आपां दो दा जोटा बनाया सी ते कान मूल दे विच आपां तेन तेन दा समूब नोना होंदा है देखो ए 5 एक स्मूव बन गया तिन नमबराँ दा ए 5 आपने को दूसरा स्मूव बन गया साथ तैक्स कटाओ, बताली, तो बताली, इसनों इस्ते शाह सकता है, जो बताली है, बताली साथ दे पाते पड़े वेचल 这个 है, दोना दे विश्ne देखंगे, जो 7 है, और 2 विचे सांजा आगया है, जी, सातनु आपांगी करना है, बार करना है, अंदर की बाच जाएगा, पहले वेच एक्स बाच जाएगा, दूसरी जगा ते अपने को 6 बाच जाएगा, देको सातनु आपांगी बार करना है, पहले वेच एक्स बचेगा, दूसरे वेच अपने को 6 बाच जाएगा, विचका बारां प्रतिश्यत सेवा कर GST लगदा है ता बस तो दा अपने को इस दा अंकित मुल किनना है जी अंकित मुल देता होया है जी बारां सौर पर ते उसते जो GST लग रहा है GST ओ किनना लग रहा है जी अपने को बारां प्रतिश्यत अपने को बारां प्रतिश्यत कर लेना है जी बारां सो दा बारां प्रतिश्यत कर लेना है ए देखो किना आएगा जी बारां सो इसे तरह दा दी जागा ते गुणा बारां बटा सो उन कटिंग हुंदी है ते कटिंग का दनी है जीरो देनार ए जीरो कटे लेगा जीरो देनार जीरो कटे आगा उपर देखो तो 12 नो 12 घुना करांगे, 104 नीचे अपने को एक है, ते 104 बटा, 101 मतलब 54 रूपय अपने को की लगगया है, है जी गी आस्टी, ति अपने को अपने को अपने को अभिस्ट मुल, अंकित मुल जो भी है, उस दे विच करके देखो अपने को किन आ जाएगा बारां सो वेच एक सो चताड़ी आड़ किते ए बन गया तेरां सो चताड़ी रिपई ये ये वस्तुदा किया गया है जी वेच मुला गया है जी सो अला कुशन इस तरह है जी 14 मीटर उच्चे एक बिजली दा खंबे खंबे दा जो परशामा है वो दास मीटर है समान स्तेतियां वेच उस रुख दी उचाई पता लगाओ जिस दा परशामा पंदरा मीटर है तो एक ते स्टुन देखो अपना इस तरह एक बॉक्स बना लण है जी यह भी आपने को जो क्वेश्चन है सिद्धा ते ओल्टन पात दे विच्चों है जी एक पास से देखो आपना लिख दना है जी 14 मीटर उच्चाई एक बिजली दे खंबा बिजली दा खंबा दी उचाई लिखते नहीं है जी जहां एथे जगा तुसी सिर्फ परशाई ए इस जगह लिखने आ आपां परशावा देखो उचाई किनी है अपने को पहले विच्चाई अपने को मीटर विच्च लिखनी है परशावा भी आपने को मीटर विच чет सिर्फ एम लिख ल strategy उच्चाई किनी है जी पहला जो है उओ 14 मीटर है परशावा क준 and a है 150 महींटर होना देखेंट होनी जिन निया अपने को चाहिए ज़्यali होगी उन ही परशामा भी ज़्याता होगा एट मीन एपने को किया एक सिद्धा नूपात है सिद्धे नूपात विच आ है तिर्शी गूणा पहले 10 चुका तो शिर्शी नूपात है 10 गुणा x सज्जे पसे आजाएगा 14 गुणा 15 ओधों x केतना पता करना है 14 गुणा 15 बटा 10 14 नूं 15 दे नाळ दे करहूं निया से निक और हो ने जांसे दिक टिंड कर दो इत मीन जो उस दा रुख दी उचाई है कि नहीं आजाएगी जै अपने को रुख दी उचाई एक़ी मीटर आ जाएगी एथ तुसी लेख देना है रुख दी उचाई ब्राबर एक़ी मीटर कोशन अपने को इस तरह है जी उचीत तत समक्दी वर्तों कर दे होए दो वाई जमा पांच पहली ब्रैकट दे वेच है दूसरी ब्रैकट दे वेच भी है दो वाई जमा पांच दा मुल पता करो ते देखो दोनों ही ब्रैकट दे वेच लिखा है दो वाई जमा पांज पहली ब्रैकेट भी दूसरी ब्रैकेट भी है दो वाई जमा पांज ते ए स्टोन बन जाएगा दो वाई जमा पांज दा काथ दो ते एत्रे स्टोन अपने को होने एक फॉर्मला लग जाएगा ए जमा बी दी का दो वड़ा की फॉर्मला होनता है ए दी का दो जमा बी दी का दो जमा दो ए बी यह वड़ा पर फॉर्मला करना है ए आजाएगा जी दो वाई दी का दो पांच दी का दो जमा दो पहली ब्रैकेट वेचे दो वाई दूजी ब्रैकेट चे पांच ए वाला फार्मॉला पाइते लगा जता है जी ते ए देखो दो वाई दी का दो है ए आ जाएगा जी चार वाई दी का दो पांच गुना पांच पच्ची आ जाएगा जी एथे दो दो अते पांच गुना करांगे दो दुनी चार गुना पांच B, V, Y ते ये सनों अपने को अंसर आ गया है जी आप मुल्पता कर ले है जी इस देविच सारे ही ूग चार चार रंक अ का HOL है पहला ⑦फ question है बार में इस अपने को दो question है जाँ है जाहा पहला Sur Sol diver Wherever तो आपने को है जी पहला देखो 10 ब्रैक्ट दे अंदर है टी कटाओ तें दूसरी ब्रैकेट दे अंदर है जी पांज ब्रैक्ट दे अंदर है 2T जमा एक देखो इस bracket पहला किस तरह solve करना है इस 3 पहला इना 2 आना आपपां गुणा करते नहीं है देखो किलना आएगा 3 पहला ट देना गुणा करनागे तेन ट आजाएगा फिर 3 पहला तेन देना गुणा करनागे ए आजाएगा कटाओदे 9 आजनगे क्योंकि कटाओदा साइन भी रते है जी इसे तरह हो ले देखो 5 जनु पहला 2 T ना गुना करांगे ए आजाएगा 10 T से फिर 5 जनु 1 ना गुना करांगे ए जमादा 5 जाएगा हुन आपकी करना है जो टी बाड़े हान उना नूं खबे पासे ते जो करले नंबर हान उना नूं सज्जे पासे शिफ्ट करना है जी ये जो को दास टी है टी बाड़े नंबर आपका एदर ले जाने खबे पासे तो जो कटा होदा नौ है उवा जाएगा अपने को सज्जे प पांच जमाण नो यह दत एक तो टी अपने को आज़ाई जी कटाओ दास अटी जात करके अपने को साथ दे पाड़े फीश दो आ जाएगा its mean कटाओ दा जो टी है वो दो दे ऄ हिएगा है एक एक कटाओ दोसी तरफ लाजिए जो कटाओ दो आ जाएगा इस तरफ आक जो, क्टाओ एओ, और दू से पासे चला जाएगा ते T, आपने को आजाएगा क्टाओ दा धू, ते ओ अपने को जून इस समी करन दा हाल आगए है अपने को इस तरह है जी, इसे दा और पढ़ कर रहे हैं, जहाँ बढ़ा, दो संख्यामा दा जो अनुपात है, पांज अनुपात तेन है, जेकर उना दे विच्च जो अंतर है, अठारा है, ता संख्यामा पता करो, तो सुन देखो आपा पहला संख्यामा लिख लेने हां जी, मान लेया जो अपने को संख्यामा हां, वो अनुपात दे मतलब 5x दे विच्चों जे कर आपां 3x नों कटा दी ये ते अपने को किस दे कल्ट हुआ आएगा अंसर 18 5x विच्चों ते नेक्स कटा मांगे ते 2x 2x बराबर 18 ते ये थो x कर लम आगे आपां 18 बटा दो कटिंग कर दे हो 2 दे पाड़े विच्चों ठारा थी 9 न कटे जाएगा इसमें जो x है वो आपनेको आंगे है 9 ते अपां पता करने हैं हन संख्यामा ते देखो संख्यामा की आजनकी अपने को संख्यामा जो हान ओ अपने को केडियां सान जी 5x ते 10x तो x दी जगा ते आपने 9 पार देना है 5 गुणा 9, 3 गुणा 9 5 गुणा 9 सुना गया पंताड़ी, 3 गुणा 9, 9 दे पाड़े भी ते 9 ते यां 7 ते ता मतलब जो संख्यामा अपने को आगयां जो अपनों चाहिदी आसान OCN या पनताड़ी यते स्ताई अपने को है जी रचनावा वड़ा कोशन है रचना करनी है जी पहला है एक सम चत्रपूज दी रचना करो जिस दे विकरना दी लंभाई या पन दती होई है तो दूसरा है एक ABCD दी चत्रपूज दी रचना करनी है जिस दे विकरना दी लंभाई या पन दती होई है 5.2 cm य से 6.4 cm सब तो पहला स्टोन तुसी की करना एक scale लाना है, scale देना तुसी 5.2 cm दी इस तरह line लगा दनी है सिद्धी जी एक क्यों क्या अपने को विकर रहन हान इस नूँ तुसी A लिख लेना है इस नूँ अपां C लिख लेना है ते ये 5.2 cm है फिर अपां A एते compass रखके अद्धे तो ज्यादा इते तक compass खोल के एक उपर चाप लगा देनी है एक नीचे चाप लगा देनी है उसे तरह जिनी compass खोली है उसनों सी ते रखके इस चाप हूँ अपा इस तरह कट देना है ते कट के स्टोन अपने को इस तरह इस दाकी बन जाएगा सम दुपाजे का 25 दा खेज़ देना है सम लम दुपाजे का AC लाइन दा होन अपना जो स्केल देना इस जगा का स्केल राखके क्योंकि 6.4 सेंटीमेटर अपने को दूसरा जो अपने को विकरन है 6.4 है उस दा अद कर देना है या जगा 3.2 3.2 इस जगा कंपस नूँ अपना राख लेना है स्केल नूँ तो उपपर भी 3.2 सेंटीमेटर देख लेना कित्फे काट दा है उसनू इस चाब नू मालों 3.2 इत्थे आ गया इस तरह नीचे भी आपने 3.2 सेंटीमेटर तो उसनू काट कर देना है इते compass रखके 3.2 cm compass खोल के उपर भी कट देना है ते 3.2 cm नीचे भी कट देना है जी तो ए देखो A point आपने को B आ जाएगा A point C आ जाएगा और आपने को D point आ जाएगा इसनों आप इसनों आप इसनों आप इसनों आपने को किया जाएगी सम चतरपूझ दी रचना हो जाएगी एक उसी सारा ही compass देना लग ड्रॉ करना है जी उसनों देखो किस तरह करना है जी question है अपने को चतरपूझ ABCD दी रचना करनी है जिस देविच BC देता है AD देता है CD AC देते BD देता होया पहला इसनों आपने रफ structure ड्रॉ कर दें है इस तरह रफ बना लेने हैं इसनों आपने को है जी दा 5.5 CD अपने को है जी 5 cm AC देखो किना अपने को जी AC जो इस तरफ A 5.5 है तो जो BD है ओ किना है अपने को जी यह जाएगा 7 cm और देखो इसमों किस तरह ड्रॉ करना है इससे structure देख देख दे हुए आपने इस तरह फाइनल स्ट्रॉ करना है पहला देखो अपना BC लगावांगे स्केल देनार 4.5 cm स्केल देनार BC लगा ले इस जगह BC 4.5 अब देखो अपने D find out करना है पहला पॉइंट ते C तो D दूरी किनी है पांज ते B तो दूरी किनी है जी 7 ते अपना करना अपने को देखो चार पॉइंट चाही देशान ए बी तो देखो आपने को देखो चार पॉइंट चाही दे सान एब d,Cigon तो दे बी पता लग गया c,b,d,bий तो हो Summa a पांज लबणा है देखो CD दूरी A तो तो किनी है 5.5 पांज आपांज झतलडेंगर ठात्म पांज गूल लणा है ते 555 ते कूल लणा चाही कोसी सुमनने Red अपने को बीडी ते इस तरह अपने को ए जो चत्र बुझ है वो ड्रॉ हो जाएगी जी एक ठोस दे वी फलक हान बारां सिखर हान इस दे किनार्यां दी गिंति आपना पता करनी है अपने को तरीका है जी इस नो तरीका है याद करना था फाइव ए फाइव लेखके ते इस विच जमा दुसीं दो कर देने हान 5 जमा दो ते होन देखो इसनो किस तरह पर करना है एत्थे इस तरह जाएगा एत्थे इकल तूदा साइन आ जाएगा ते ये अपने को देखो फार्मला बन गया F प्लस V is equal to E जमा दो F जमा V बराबर E जमा दो जड़ी जड़ी वेलुदिती है थे होना पर पार जनी है हन देखो F अपने को किन्ने हन फलक O V हन जो सिखर किन्ने हन वर्टेक्स O अपने को 12 हन यह थे equal to the sign E किनारयां दी गेंति आपना पता करनी है जमा अपने को 2 उन देखो V ते 12 अपना जोड़ाँगे ते E जोड़ के देखो किन्ना बन गया अपने को बत्ती बराबर E जमा दो उन इस दो नो अपना इद राके कि कटा देना है ते इ अपने को किस देखकर तो आजाएगा बतियां विच्छों दो कटाए ती इता मतलब जो ई है जो किनारे हन उ किन्ने अपने आ गए हन किनारे अधी गेंती किन्नी आ गई है ती दे बरबर आ गई है तुस्य ते लेख भी सकते हो किनारे किन्ने अपने को आ गए हन ती दे इको ला गए हन पहला कुशन अपने को है पंतरमा इस दे बीच भी अपने को दो पाठन पहला सरल करो ते दूसरा अपने को है सही मिलान करो ते आओ एक एक करके दोनों ही कुशन स्वाल कर दे हां जी पहला कुशन इस तरह है जी सरल करो इसनों अपना सरल करना है देखना है इस तकी यांसर हो पहला है पांज दी कात कटाओ एक एस में बन जाएगा अपने को एक बटा पांज एसे तरह दो दी कात कटाओ एक ए बन जाएगा एक बटा दो ते बाहर आपने को है जी छे दी कात कटाओ एक ए बन जाएगा एक बटा छे उपर देखो एक नूँ एक ना गुना करांगे पहल देखो उपर आड़े नूँ उपर देना गुना करना है गे एक नूँ एक देना गुना करांगे एक का जाएगा नीचे दास नूँ छे देना गुना करांगे दास चीका साथ तो एस नूँ अपने को अंसर आ गया जी एक बटा साथ आ गया है जी एक्टर अपने को है जी सही म गुणा है तो गुणा करके दोनू चार दिनार गुणा करांगे ते कटाओ आठ नार एदी का दो आ जाएगी जी अगला है कटाओ दो कटाओ चार एदोनू कटाओ वड़ी हां जोड़ जानगे साइन कटाओ दाएगा कटाओ छे ए आ जाएगा जी अगला है दो कटाओ चार यह आजाएगा कटा होदा दो ए ते होन देख देयां किस देनाड ए मैच होंदा है जी पहला देखो अपने को किस देनाड मैच हो जाएगा इस देनाड दूसरा अपने को इस देनाड मैच हो जाएगा तीसरा इस देनाड मैच हो जाएगा ते चौथा अपने को इस देनाड मै मुल पांज रपी ये दो से बांदा मुल दास रपी ये तेन से बांदा मुल पंदरा रपी ये चार से बांदा मुल वी रपी ये ते पांच से बांदा मुल पच्छी रपी ये इना दा एक रेखी गराब बनोना है ते देखो पहला की आ जाएगा एक से बांदा मुल पांज पर एक कॉमा पांच पहला बिंदू एक कॉमा पांच आजाएगा दूसरा बिंदू दो कॉमा दास आजाएगा तीसरा बिंदू अपने को तेन कॉमा पंद्रा आजाएगा चौथा बिंदू अपने को देखो चार कॉमा वी आजाएगा ते जो पंजमा बिंदू है वो अपने क divide by 5 К 5 50 कायाँ जाएगा और उन्less ग्राफ देओ पर ट्रॉख जाएगा टैह आओने उसारीenne सुन्ट होना सॉल्व कर देओ अपने कुस्तरा बनेगा इस दगा अपने कैसे घंता सब्सक्राया जाएगा अपने को इत्थो जीरू आजाएगा एक तरफ आपा लेखने हान सेबांदी गेंटी ते एक तरफ आपने को आजाएगा सुन मॉल एक तरफ सेबांदी गेंटी आजीक एक तरफ मॉल आजाएगा ते देख आपने को नीची आपा लेखने हान सेबांदी गेंटी जी एदर ओलना है इसी तरह अफाहा लाइन धूसरी लाइन 2 तीर लाइन 3 चौथी लाइन है पांज, चार ते पंजवी लाइन पांज, अगली छे, इस तरह से बादी गेंती लाली, उन इस तरफ आपा लाने हैं, जी वाई तरफ मोल, मोल देखो की है, पांज दे पाड़े वे चार है, पांज दास पंदरा भी पच्ची ते पांज पाड़ा पड़ लाँगे पहला पांज, दूसरी लाइन दास, तीसरी लाइन अपने को पंदरा, चौथी लाइन अपने को वी, ते पांज वी लाइन अपने को पच्ची, एदर दूसरी उपर वाई लेख लेना है, एदर आपां एक्स लेख लेना है, जी उन दिखो पहला पाइंट अपने को किया ज जाएगा जी इस तरहां दूसरी नाड़ कि आजएगा पंदरां एद्रों तेन इद्रों 15 जिद्धे आपस में वह अपने को तीसरा पॉंट आ गया इस तरह इद्र आपना चार इस तरफ तुसी चार लेना है तो इस तरफ आपन बूंद लेना है ए पॉइंट आजाएगा इस तरफ पांज ते इस तरफ अपने को पच्ची ए देखो पॉइंट केड़ा आगया अपने को पहला एक कॉमा पांज दूसरा पॉइंट आएगा दो कॉमा दास तीसरा पॉइंट तेन कॉमा पंदरा चोथा चार कॉमा वी ते पंजमा पांज कॉम आपने को की बन जाएगा इसता एक लाइन ग्राफ इस तरह बन जाएगा इत्थों लाएक्ट करना है। बस जोड देना है जी ओपने को की बने जाएगा इस दक लाइन ग्राफ बन जाएगा जी आपने चुछाह ०ि नुट करना जीटू सिर्फ इस ग्राफ नूं ते निफकर दे ezसक्या म्योक्ष सब्व्स वाइनें अंसर देने हैं जी क्वोष्ण दे विच की पूछ आ गया है झी छुटिया दे दिन विच एक खास जमाद दे विद्यार्थियां द्वारा प्रती देन टी वी देखन दे समयनूं दित्ते ग्राफ रही दर्साया गया हैँ जी ए बच्य दसे आ गया के कि ने केंटे टी वी दे देहान उनादा ग्राफ दिता होया है जी अपानों हिस्टोग्राम दिता है ते इस दा अपान की करना है हेर दिते प्रशना दे उत्तर देओ यह नदे आपने को एक हिस्टोग्राम है जिसनों अपान पंजाबी दिविच कहा देने हैं जी आयत चितर ते देखो सबतों पहला टीवी देखे चार तों पांज कैंटे ते पहले दा अंसर गिया जाएगा जी चार तों पांज कैंटे चार तों पांज कैंटे ये पहले उड़े वड़ा दा अंसर आजाएगा जी दूसरा है जी देखो अपने को चार केंटे यां तो वद तक किन्य वद्यार्थ यांने टीवी देखिया उन चार केंटे वाली लाइन जो है देखो केड़ी आरे है जी अपने को ए लाइन है चार केंटे वाली चार केंटे वाली लाइन ए है जी इस तों वद वद्यार्थी केड़े हैं देखो ए बत्ती आठ तेशे ए तेना आगया अपने को बत्ती आठ तेशे इना अपना अपना एड का दिना है बत्ती जमा आठ जमा छे ते बत्ती ते आठ चारी तेशे शाली वद्यार्थी शाली वद्यार्थिया ने चार केंटे तो वद समेली TV देख़या ते अगला इपार देखो जी कुल किन्यवद्यारतियां ने TV देखनली 5 के एंटे तो ज़ादा समाव बताया उन्हाँ अप हम 5 के एंटे वन लाइन देखनी है जी भेंटे वन लाइन आ है जी अपने को देखो ते इस तो ज्यादा ज्यादा मतलब उस दे सज्जे पास से जाना है पांजी के एंटे तो ज्यादा किन्ने वद्यार थी हान आठ ते छे इट मीन आठ जमा छे चौदा वद्यार थी हान जिना ने पांजी के एंटे तो ज्यादा समा बताया है टीवी देखन लेए जी अठारमा कोश्चन इस दे बीच भी अपने को दो कोश्चन है जानता दूसरी पहला कोश्चन करना है जान दूसरा कोश्चन करना है ते आओ मैं इस वीडियो बीच दानू सेकंड कोश्चन सॉल्व करवा रहे हैं देखो अपने को एक कनाव किस तरह होंदा है कनाव इस तरह पहला एक तुसी बना लणी है आयत फिर इस तरह दूसरी आयत बना लणी है जी ए अपने को एक कनाव बन जाएगा ये देखो अपने को कनाव बन गया है ते आपना पता करनी इस दी उचाई ते तुसे इसदा direct formula लगाना है कनावदी जो उचाई हुन दि देखे अपने को एज़दी लंभाई हुन्दी है ए चढ़ाई हुन्दी है तो एज़दी उचाई हुन्दी है ते कनावदी जो उचाई है उचाई हुन्दा है तुसाही फॉर्मिला लां एक थेन घ़ Information कनावदा आयतन उपर गिया जाएका जी कंदावreso इस नो तुसर्ण न लेक सब देए पनावदा आयतन बटा अधार्दा खेतरफाल ये तुसी ड्रेक्ट फर्मल गारना है जी कनावदी उचाई कनावदी उचाई बराबर कनावदा आइतन बटा अधारदा खितरफल कनावदा आइतन दिखो कितना है उपरा जाएगा जी 900 ते अधारदा खितरफल किनना है जी 180 होने इस दिया पांकार दनी है कटिंग 0 ना 0 कट्टे जाएगा उपरा गया 90 नीचे 18 अधारा आठारा दे पाड़े वीचे 90 कटाया जाएगा अधारा पांच नब्बे तो एस दो अपने को आजाएगा जी 5 तो यह जाएगा जी 5 मिल सके ते होन सुन मिलांगे अपना एक नमी वीडियो विच एक नमी जान करी लेके उदों तक लिए तन वाद